नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएंगे आगामी 24 घंटों के अंदर यानी आज राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, कहां कहां पे बारिश होने की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएंगे आपके जिले के बारे में भी जानकारी। तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा video को अंत तक देखिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा। आपका अपना चैनल है, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। किसान भाइयों, आज राजस्थान के कई सारे क्षेत्रों में भारी बारिश की संभावना है, मौसम विभाग ने जताई है, उनके बारे में भी आपको विस्तार से बताया जाएगा। सबसे पहले देखिए अभी की लाइव सैटेलाइट तस्वीर जो कि आपकी स्क्रीन पे है, जिसमें पाली के कई सारे स्थानों पे मूसलाधार बारिश हो रही है, जिसमें पाली शहर से जो दक्षिणी भाग है यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिल रही है। इसके साथ ही राजसमंद, भीलवाड़ा, चित्तौड़ के भागों में भी आज सुबह सुबह बारिश की गतिविधियाँ हुई थी। वहीं कुछ उदयपुर, सिरोही के भागों पर भी बारिश की गतिविधियाँ हो रही है। वहीं जालोर के भी कुछ उत्तरी और जालोर शहर के आसपास के क्षेत्र है, यहाँ पे भी बूंदाबांदी जैसी संभावनाएं अभी सुबह सुबह बन रही है। कुछ अजमेर के भाग है, यहाँ पे भी बारिश की गतिविधियाँ हो रही है। बाकी लगभग राजस्थान के समस्त भागों पे बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क बना हुआ है। आइए जानते हैं आज कैसा रहेगा मौसम। सबसे पहले देखते हैं भारतीय मौसम विभाग का ग्राफ। तो साथियों, ये है भारतीय मौसम विभाग का ग्राफ और इसमें आज राजस्थान के क्षेत्र में विशेष गतिविधियां होने वाली हैं। कई सारे स्थानों पर भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलने वाली हैं, जिसमें जोधपुर संभाग के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी भाग, वही उदयपुर संभाग और कोटा संभाग के कई सारे क्षेत्रों में भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी। इसके साथ ही अजमेर और जयपुर संभाग के भी कुछ भागों पर आज बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली हैं। आइए राजस्थान के मैप के थ्रू विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे उदयपुर संभाग की, जिसमें उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के कई सारे स्थानों पर आज भारी बारिश जैसी गतिविधियां होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है, क्योंकि लो प्रेशर सिस्टम बिल्कुल अपने राजस्थान के नज़दीक में है और उसका असर अपने राजस्थान के दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी राजस्थान के ऊपर पड़ने वाला है। तो इस कारण से आज उदयपुर संभाग में भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। बात करते हैं भीलवाड़ा, चित्तौड़, कोटा बूंदी, बारा, झालावाड़ के। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के भी कई सारे स्थानों पर आज भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी, जिसमें कुछ चित्तौड़गढ़ के, कुछ बूंदी के भाग और कुछ कोटा के उत्तरी भाग हैं, यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी आज देखने को मिलने वाली है। बात करते हैं अजमेर टोंक की। साथियों, इन जिलों की बात करते हैं, इन जिलों के भी कई सारे क्षेत्रों में आज हल्की से मध्यम खंड बारिश होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है, जिसमें अज अजमेर के कुछ अरावली रेंज के भाग रहेंगे, यहाँ पे भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिल सकती हैं। वही बात करते हैं सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर। साथ ही इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के ऊपर भी आज इंद्र देवता मेहरबान रहने वाले हैं और इन जिलों के कई सारे स्थानों पर आज अच्छी खासी खंड बारिश की संभावना रहेगी और आज रात्रि के बाद में यहाँ से बारिश की गतिविधियों में और ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। वही सवाई करौली, धौलपुर, भरतपुर के कई सारे क्षेत्रों में आज रात से ही बारिश की गतिविधियां चालू हो जाएगी। उनके बारे में भी आगामी मौसम बुलेटिन में आपको विस्तार से बताया जाएगा। बात करते हैं दौसा, जयपुर और अलवर की। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के ऊपर आज ज़्यादातर क्षेत्रों पे मौसम साफ और शुष्क रहेगा, लेकिन दोपहर के बाद में कुछ स्थानों पर गर्जना वाली स्थिति और शाम के समय में कुछ स्थानों पर बारिश जैसी गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। बात करते हैं झुंझुनू, सीकर, नागौर की। साथ ही इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के ज़्यादातर क्षेत्रों पे आज बादलों की आवाजाही बनी रहेगी और बादलों की आवाजाही के बीच में ज़्यादातर क्षेत्रों पर मौसम शुष्क रहेगा। इक्का दुक्का स्थान हो सकते हैं जहाँ पे हल्की खंड बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। बात करते हैं चूरू, बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के भी ज़्यादातर क्षेत्रों पर आज बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहने का अनुमान रहेगा। कल से यहाँ पे बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, लेकिन अपन रूल आउट नहीं कर सकते हैं क्योंकि स्थितियाँ हैं वो बिल्कुल फेवर में बन रही हैं। तो इस कारण से आज दोपहर के बाद में इन जिलों के भी कुछ स्थानों पे और शाम के समय में कुछ स्थानों पे हैं बारिश जैसी गतिविधियाँ हो सकती हैं जो कि सीमित दायरे में रहेगी। बात करते हैं जोधपुर की, तो जोधपुर के कई सारे क्षेत्रों में आज भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिलने वाली हैं। वहीं पाली, जालोर और सिरोही के भी कई सारे स्थानों पर आज भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी, जिसमें सुबह सुबह कई सारे स्थानों पर बूंदाबांदी के साथ में आज मौसम का दौर चालू होगा और दोपहर के एक या फिर दो बजे के बाद में इन जिलों के कई सारे स्थानों पर बहुत तेज़ गर्जना वाली स्थिति होगी और कुछ स्थानों पर आंधी तूफान के साथ में बारिश की गतिविधियां होगी, जिसमें सिरोही, जालोर के कई सारे भाग, जिसमें सांचौर, चितलवाना और साथ ही रानीवाड़ा, बड़गांव, भीनमाल और साथ ही जालोर शहर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पे तेज़ आंधी तूफान के साथ में आज दोपहर को और शाम को तीन चार बजे के आसपास में बारिश की गतिविधियां होने की संभावना लगभग 90 परसेंट बन रही है। वही बाड़मेर की बात करते हैं तो बाड़मेर के भी कई सारे क्षेत्रों में, जिसमें विशेष तौर पे बाड़मेर के जो पूर्वी भाग रहेंगे, सिवाना से लेके गुड़ा मालानी और कुछ बागोड़ा से सटे हुए भाग हैं, यहाँ पे भी आज शाम के समय में तेज़ गर्जना के साथ में बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावना लगभग 90 परसेंट बन रही है। बाकी बाड़मेर के जो पश्चिमी भाग है वहाँ पे बादलों की आवाजाही के बीच में ज़्यादातर क्षेत्रों पे मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कुछ स्थानों पे सुबह सुबह बूंदाबांदी होने की संभावनाएं भी बन रही हैं। बाकी जैसलमेर के क्षेत्रों पे आज मौसम शुष्क रहेगा। शाम के समय और रात्रि के समय है कुछ स्थानों पे गर्जना वाली स्थिति हो सकती है, जिसमें विशेष तौर पे और उत्तरी और उत्तरी पश्चिमी जो भाग रहेंगे, जो कि बॉर्डर वाले भाग हैं, यहाँ पे गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। तो किसान भाइयों, ये था आज का मौसम का समाचार। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।